Friends, Hindi recording channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों, अपने आज के अध्याय में हम चर्चा करेंगे उपसर्ग और प्रत्याय के बारे में क्या होते हैं उपसर्ग और प्रत्याय किसे कहते हैं और इनके किते प्रकार के ये होते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपने इंग्लिश विशे में पड़े होंगे suffix and prefix उन्ही को हिंदी में हम क्याते हैं उपसर्ग और प्रत्याय और इन्हीं के बारे में विस्तार पूर्वक जानेंगे अपने आज के और अगले आने वाले अध्यायों में आज हम चर्चा करने वाले हैं उपसर्ग के बारे में जानेंगे उपसर्ग की परिभाशा और किते प्रकार के होते हैं इसके बारे में हम अपने अध्याय में चर्चा करते हैं तो चले शुरू करते हैं अपना आज का अध्याय उपसर्ग सबसे पहले हम जानते हैं उपसर्ग किसे कहते हैं दोस्तों जो शब्दाज शब्दों के आरंभ में लग कर उसके अर्थ को परिवर्टित कर देते हैं उन्हें ही हम उपसर्ग कहते हैं यानि कि भाशा के वे छोटे से छोटा सार्थक खंड जो शब्द के आरंभ में लगकर नए शब्द का निर्मान करता है उसे उपसर्ग कहते हैं दोस्तों जो उपसर्ग होते हैं इनका अपना स्वतंत्र कोई अर्थ नहीं होता किन्तु जब भी एकिसी मूलशब्द के साथ जुड़ जाते हैं तो जो मूलशब्द होता है उसके अर्थ में परिवर्थन कर देते हैं या फिर उसे कुछ और विशेश बना देते हैं जैसे की कार एक मूल शब्द है इसमें हमने उपसर्ग जोड़ा तो हमारा शब्द बन गया उपकार नाश मूल शब्द है इसमें हमने वी उपसर्ग लगाया तो यह बना विनाश सम हार हार एक मुल शब्द है, सम एक उपसर्ग है, इसको इसके साथ जोड़ा तो बना सनहार इन शब्दों के आरब में जब हमने उपसम वी लगाया तो इन से बने शब्दों के अर्ध में परिवर्तन हो गया दोस्तों उपसर्ग चार परकार के होते हैं संस्क्रिट के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अर्भी, फार्सी के उपसर्ग, उपसर्ग के समान परियुक्त होने वाले संस्क्रिट के अव्याई और दोस्तों हमने इसमें अंग्रेजी के उपसर्ग के बारे में भी हम चर्चा करेंगे संस्रिक के उपसर्ग सबसे पहले जानते हैं दोस्तों ये 21 होते हैं इसका पहला उपसर्ग होता है अती यदि हम इसमें शे मूल शब्द जोडते हैं तो हमारा शब्द बनता है अती शे दूसरा है अधी उपसर्ग और जब हम इसको कार मूल शब्द के साथ जोड़ते हैं तो हमारा शब्द बन जाता है अधिकार एक उपसर्ग होता है अनू और मूल शब्द है शासन इसके साथ जब हमने जोड़ा तो बन गया हमारा शब्द बना अनू शासन अगला उपसर्ग है अप कार एक मूल शब्द है अप में जब हमने कार जोड दिया तो हमारा नया शब्द बना अपकार और इसका अर्थ भी बदल गया पांचवा उपसर्ग होता है अभी जब हमने मान मूल शब्द में इसको जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना अभी मान अगला उपसर्ग है अव गुन हमारा एक मूल शब्द है जब हमने गुन में अव उपसर्ग को जोड़ा तो बना अव गुन आ भी एक उपसर्ग है संस्कित भाषा का जीवन मूल शब्द है इसके साथ जोड़ देने पर हमारा शब्द बना आजीवन संस्कित के अ उपसर्ग के बाद आते हैं उपसर्ग उत उप सर्ग में यदि हम कश मूल शब्द को जोड़ देते हैं तो नया शब्द बनता है उत कश अगला उप सर्ग है उप जब हमने कार मूल शब्द में उप उप सर्ग को जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना उप कार दुर जम आचार एक मूल शब्द है अगला उपसर्ग है दुस सहस मूल शब्द के साथ जब इसे हमने जोड़ा तो बन गया दुस सहस निर उपसर्ग के साथ जन मूल शब्द लगाने से निशन निश उपसर्ग में ताल मूल शब्द लगाने से हमारा निया शब्द बना निश ताल नी उपसर्ग में मूल शब्द शेद जब हमने लगाया तो हमारा नया शब्द बना निशेद संस्कित में एक उपसर्ग होता है परा परा उपसर्ग में जब हम मूल शब्द जय को जोडते हैं तो नया शब्द बनता है परा जय परी उपसर्ग में जब हमने नाम मूल शब्द को जोड़ा तो नया शब्द बना परी नाम प्राउपसर्ग में मूल शब्द बल को जोड़ा तो बना प्रबल अगला उपसर्ग है प्रती और हमने जब इसमें कूल मूल शब्द को जोड़ा तो बना प्रती कूल एक उपसर्ग होता है वी इसमें जब हमने देश मूल शब्द को जोड़ा तो बना विदेश सम उपसर्ग में मूल शब्द भव को जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना सम भव अंतिम उपसर्ग है सू इसमें मूल शब्द भाव को जोड़ते हैं तो हमारा शब्द बनता है सू भाव दोस्तो ये थे संस्कित के 21 उपसर्ग अब हम जानते हैं हिंदी के उपसर्ग हिंदी के टोटल 12 उपसर्ग होते हैं पहला उपसरग आ होता है और यह भी संस्कित उपसरग की तरह ही मूल शब्ड के साथ जुड़कर शब्ड और उसके अर्थ को बदल देता है जैसा कि आ उपसरग में मूल शब्ड जब हम भाव को जोड़ते हैं तो हमारा नया शब्ड बनता है अभाव नी उपसर्ग में जब हमने मूल शब्द डर को जोड़ा तो बना नया शब्द है नी डर तीसरा उपसर्ग है अन और इसमें पड मूल शब्द को जोड़ने से नया शब्द बना अनपड अगला उपसर्ग है कू मती के साथ इसको जोड़ा तो बना कू मती अध के साथ हमने पका मूल शब्द को जोड़ा तो बना अध अध पका उन उपसर्ग में जब हमने साथ मूल शब्द को जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना उन साथ अव उपसर्ग किसी भी शब्द के आगे जूड़के उसके अर्थ में परिवत्तन तो करता ही है और साथ ही नए शब्द का निमान भी करता है परंतु यह दूसरे उपसर्गों से कुछ अलग है क्योंकि इससे बहुत से ऐसे शब्द बनते हैं जिनके अर्थ बिल्कुल ही अलग हो जाती है जैसे कि अउपसर्ग में हमने रत शब्द जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना औरत अउपसर्ग में जब हमने सिरफ रा को जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना और दूपसर्ग में जब अगला है दूपसर्ग जिसमें हमने धारू शब्द जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना दूधारू बिन उपसर्ग काफी मुल शब्दों के आगे लगता है ये common उपसर्ग है बिन जमा बादल बिन बादल बिन में हमने जब पाई मुल शब्दों को जोड़ा तो बिन पाई अगला उपसर्ग है भर इसमें यह भी बहुत से शब्दों के आगे लगता है जैसे भर, जमा, पूर, भर, पूर, भर, जमा, पेट, भर, पेट पर उपसर्ग भी बहुत शब्दों के आगे लगता है और यह अकेले भी प्रियोग किया जाता है हिंदी भाशा में हम जब भी कोई वाक्य लिखते हैं तो पर शब्द का भूतायत में प्रियोग करते हैं किन्तु यह एक उपसर्ग भी है और जब हमने इसे लोग मूल शब्द के साथ जोड़ा तो हमारा नया शब्द बना पर लोग हिंदी भाशा का अंतिम उपसर्ग होता है सू और जब यह भी बहुत से शब्दों के साथ प्रियोग किया जाता है जैसे कि हमने इसे जान मूल शब्द के साथ प्रियोग किया तो नया शब्द बना सूजान डोल मूल शब्द के साथ प्रियोग किया तो हमारा नया शब्द बना सूडोल दोस्तों ये थे हिंदी और संस्कित भाषा के कुछ उपसर्ग अगले अध्याय में हम चर्चा करेंगे उर्दू और फार्सी भाषा के उपसर्ग साथ में अंग्रेजी भाषा के कुछ उपसर्गों के बारे में भी चर्चा करेंगे उसके लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा धन्यवाद दोस्तों आपका दिन छुब हो